तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज हुआ है सेंटअप एग्ज़ाम 10th class वालों का उर्दू सब्जेक्ट का। तो आप सभी लोगों का जैसा कि बार बार कमेंट आ रहा था कि मैम उर्दू का answer key बता दीजिए आज के सेंटअप एग्ज़ामिनेशन का, ठीक है। तो फाइनली आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को उर्दू का answer key बताया जाने वाला है जो आज एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है। तो ध्यान से आप लोग मिलाते चलिएगा, आपका कोई सभी सेट हो सकता है, set A B C D E F G, जो भी आपका सेट है, आप क्वेश्चन पढ़िए और क्वेश्चन का आंसर मिलाइए। यानी कि क्वेश्चन हो सकता है कि सेट ए में जो एक नंबर पर हो वो सेट बी में पंद्रह नंबर पर, दस नंबर पर, सेट सी में पच्चीस नंबर पर, पचहत्तर नंबर पर। तो आप लोग क्वेश्चन को पढ़कर आंसर मिलाइएगा, ठीक है। तो आज उन्नीस तारीख है, उन्नीस तारीख को एग्ज़ाम हुआ है secondary sent up examination tenth class वालों का। तो चलिए मिलाते हैं हम लोग, और आप लोग का कितना सही होता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइएगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि तीन घंटा पंद्रह मिनट टाइम लिया गया था। ये सेंटअप एग्ज़ाम इसीलिए लिया गया ताकि आप लोगों को एक तरह से कॉन्फिडेंस बूस्ट हो, आप लोगों को पता चले कि फाइनल एग्ज़ाम किस तरीके से होने वाला है। बिल्कुल हूबहू इसी तरीके से आप लोगों को क्वेश्चन मिलेगा फाइनल एग्ज़ाम में भी। जैसा कि आप लोग जाएंगे सेंटर पर एग्ज़ाम देने के लिए फाइनल बोर्ड एग्ज़ाम, तो इसी तरीके से आप लोगों को क्वेश्चन पेपर मिलेगा। तो ये आप लोगों के प्रैक्टिस के लिए और कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए जो है ना एग्ज़ाम लिया गया है, और इनफैक्ट हर साल लिया जाता है। मतलब अब जो 2025 में स्टूडेंट एग्ज़ाम दे रहे हैं, 2026 में एग्ज़ाम देंगे, ठीक है, सभी के समय लिया जाता है सेंटअप एग्ज़ाम, ठीक है। तो चलिए आते हम लोग बात करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का answer key मैं आप लोगों को बताती हूँ। देखिए सेक्शन ए यानी कि दो सेक्शन में ये बटा हुआ होता है। क्वेश्चन पेपर में ऑलरेडी लिखा रहता है कि दो section, section A section B. Section A में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सेक्शन बी में सब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है। तो सेक्शन ए का ही आप लोगों को answer key मैं बताने वाली हूँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। कहा गया है कि दर्ज ज़ैल मारूली मारूजी सवालात में से पचास का सही जवाब मुंतखब करें, पचास से ज़्यादा के जवाब देने पर शुरू के ही पचास सवालात जांच किए जाएंगे। यानी क्या कहा, क्या कहा गया है कि टोटल हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, टोटल हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है सेक्शन ए में, और आप लोगों को इन हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में से केवल पचास ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जवाब लिखना है, यानी कि जवाब टिक करना है, गोलियाना है, मतलब कि भरना है ओएमआर शीट पर। अगर आप पचास से ज़्यादा ओएमआर शीट पर सवालों का जवाब दे देते हैं, ज़्यादा गोला भर देते हैं, पचास से ज़्यादा गोला भर देते हैं, तो फिर स्टार्टिंग से, शुरू से एक नंबर से पचास तक काउंट किया जाएगा और उसी का जांच होगा, ठीक है। तो चलिए I hope आप लोगों ने पचासी सवालों का जवाब दिया होगा जो आपको लगता है कि करेक्ट है। तो सबसे पहला सवाल है कि रुकैया भाभी किस अफसाने का किरदार है, यानी कि किस कहानी का कैरेक्टर है रुकैया भाभी। तो इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। Option number B is the correct answer, भाभी जान नाम के चैप्टर की किरदार हैं रुकैया भाभी, ठीक है, जो कि जलते हुए चिराग की तरह इनका मिसाल दिया गया है। दूसरा सवाल कि दर्ज में कमर जहाँ की तसनीफ़ कौन है? ऑप्शन ए में चारागर, बी में आखिरी तोहफा, सी में अनोखी मुस्कुराहट और डी में है चारागर। आप लोग इसका क्या लगा कर आए हैं ज़रा बता दें आप लोग कमेंट बॉक्स में भी। कमर जहाँ की तसनीफ़ का नाम है चारागर, यानी कि कमर जहाँ का क्रिएशन है चारागर। और हाँ, अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है टेंथ क्लास के उर्दू के बुक का, दो बुक जैसा कि आप लोगों को पढ़ना है, एक है दरख्शा और दूसरा है रोशनी। तो दरख्शा और रोशनी दोनों बुक आप लोग को पढ़ना होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दरख्शा होता है जिससे ढेर सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और दरख्शा के सारे के सारे चैप्टर को आप लोग को पढ़ाया जा चुका है। आप लोग यूट्यूब पर सर्च करके हर एक चैप्टर को कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि अभी भी है वक्त और लगा देना है अपना पूरा दम, क्योंकि समय है बहुत कम। चलिए तीसरा सवाल देखिए, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई? ऑप्शन ए में है लखनऊ, बी में है मुरादाबाद, सी में हैदराबाद और डी में है पटना। तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई रहती है पटना शहर में। Option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर कि अख्तर किस लड़की से शादी करना चाहता है? ऑप्शन ए में जमीला, बी में सकीना, सी में खालिदा और डी में राशिदा। तो हो सकता है ये जो सेट ए में, देखिए सेट ए में, सेट ए में ये क्वेश्चन नंबर फोर पर ये सवाल पूछा गया है, तो आप लोगों का सेट अगर बी हो, सी हो, डी हो तो ये सवाल दूसरे नंबर पर देखने को मिलेगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा अख्तर जिस लड़की से शादी करना चाहता था उस लड़की का नाम था Jamila. Option number A is the correct answer. और ये भी भाभी जान नाम के चैप्टर से ही क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि अगर आपने दरख्शा का बुक टोटल कंप्लीट कर लिया है तो आप आसानी से पचास मार्क्स टिक करके आ सकते हैं। साथ में ग्रामर की भी नॉलेज होनी चाहिए, ग्रामर भी आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है, तो ग्रामर का भी आप लोग वीडियो देख लें और सारा का सारा ग्रामर का टॉपिक कंप्लीट कर लें, उर्दू ग्रामर। चलिए पांचवा सवाल है कि सर सैयद का कौन सा मजमून आपकी निसाब निसाबी किताब में शामिल है? ऑप्शन ए में है ज़बान गोया, बी में है किस्सा आज़ाद बख्त का, सी में है बिन्नत बहादुर शाह और डी में है रया। तो सर सैयद का कौन सा मजमून हम लोगों के निसाबी किताब सिलेबस के बुक में शामिल है? तो ऑफकोर्स रया ही शामिल है ना। रया नाम के चैप्टर के राइटर कौन है? सर सैयद अहमद खां। और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी तहरीक याद रखिएगा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी तहरीक के जो अध्यक्ष आप यूँ कह सकते हैं वो कौन थे? सर सैयद अहमद खां ही थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को कायम किसने किया? सर सैयद अहमद खां ने। छः नंबर सवाल है कि भीमराव अंबेडकर किस जात से ताल्लुक़ रखते थे? ऑप्शन ए में है महार, बी में है ब्राह्मण, सी में तेली और डी में राजपूत। तो ऑफकोर्स भीमराव अंबेडकर जो है ना महार जात से ताल्लुक़ रखते थे। और एक और बात मैं आप सभी लोगों को कहना चाहूँगी कि वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक करें और दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कर दें, ताकि आप अपना तो यहाँ पर आंसर की अपना जांच तो कर ही रहे हैं, साथ में आपके दोस्त भी जो है ना अपनी जांच कर सके कि वो कितना सही कर पाए हैं। ठीक है, तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दें, चैनल पर नए नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए सात नंबर सवाल कि ज़मीन किसका तवाफ़ करती है, यानी कि हम लोग की जो धरती है पृथ्वी, ये किसका चक्कर लगाती है? तो इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, सूरज का चक्कर लगाती है। ठीक है, option number D is the correct answer. Next question है क्वेश्चन नंबर एट कि नाविल तौबतुल नसूह में मरकज़ी किरदार कौन है? ऑप्शन ए में हमीदा, बी में है फहमीदा, सी में है नसू और डी में है कलीम। तो तौबतुल नसूह नाम ही में है, इसका मरकज़ी किरदार कौन है? Main character Nasuh. Option number C is the correct answer. I hope आप लोगों ने सी लगाया होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि बेदी से इंटरव्यू लेने वाले कौन हैं? तो दो लोग थे, एक थे फैयाज रिफत और दूसरी थी इस्मत चुगताई। तो option number C is the correct answer, Ismat Chughtai दिया गया है तो इसको टिक कर दीजिए। राजेंद्र सिंह बेदी से दो लोग इंटरव्यू ले रहे थे। दसवां सवाल कि दिन ईद और रात शब बरात होना का क्या मतलब है, यानी कि दिन ईद और रात शब बरात होना का क्या मतलब है? ऑप्शन ए में है गमज़दा होना, बी में है जोश में आना, सी में बहुत ज़्यादा खुश होना और डी में है खुशामद करना। तो दिन ईद और शब बरात, रात शब बरात होना का मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुश होना, यानी कि ईद के दिन लोग खुशी से त्यौहार मनाते हैं इस त्यौहार को, और रात शब बरात बहुत ही नेमत वाला रात होता है। ठीक है, तो दिन ईद और रात शब बरात होना का मतलब है बहुत ज़्यादा खुश होना। ग्यारह नंबर सवाल कि अर्ज़ का हम सौत लफ्ज़ क्या होगा? तो अर्ज़ का हम सौत यानी कि एक जैसा प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़ कौन सा है? तो अर्ज़ और अरज़ दोनों एक ही जैसा प्रोनाउंस, एक ही जैसा बोला जा रहा है ना, अरज़ और अरज़। तो जी हाँ, option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं बारह नंबर सवाल कि यहाँ मत आओ, इस जुमले में मत आओ कौन सा फेल है? यहाँ मत आओ, इस सेंटेंस में मत आओ कौन सा फेल है? फेल माजी, फेल नहीं, फेल हाल, फेल अमर। तो जिस जुमले में किसी काम को नहीं करने का ऑर्डर दिया जाए उसको कहते हैं हम लोग फेल नहीं। तो देखिए कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी। धीरे से टिक करके आगे बढ़िए। अगला सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये रहा, हुक्म की जमा क्या होगी, यानी कि प्लूरल बहुवचन अहकाम होगा। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप लोगों के कंप्यूटर स्क्रीन पर, आप लोगों के कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। ऑप्शन सवाल है कि दर्ज ज़ैल में इसमें आला कौन है? ऑप्शन ए में कलम, बी में कुर्सी, सी में किताब और डी में कॉपी। और आप सभी लोगों को मैं बता देना चाहती हूँ कि ये सवाल में थोड़ी सी गड़बड़ी हुई है, क्योंकि दर्ज ज़ैल में इसमें आला पूछा जा रहा है। इसमें आला कहते हैं औज़ार या फिर हथियार के नाम को, और यहाँ पर कहीं पर भी चारों ऑप्शन में औज़ार या फिर हथियार का नाम नहीं लिखा गया है। ठीक है, तो इसमें थोड़ी सी गलती हुई है टाइपिंग में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। अब आप लोग कहेंगे कि मैम हम लोग तो इसका बी लगा दिए हैं या फिर डी लगा दिया या फिर ए लगा दिए हैं या फिर सी लगा दिए हैं, तो क्या हमको नंबर मिलेगा? तो ऑफकोर्स मिल भी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये क्वेश्चन गलत टाइप हो गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि इसमें आला औजार या फिर हथियार का नाम होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि मैं किताब पढ़ता क्या रहेगा। यहाँ पर खाली जुमला है, खाली जगह दे दिया गया है, खाली स्थान, और इसको मुकम्मल करना है आपको। ऑप्शन ए में है है, बी में है है, सी में है हो और डी में हूँ। तो मैं किताब पढ़ता है, हैं, हो कि हूँ, मैं किताब पढ़ता हूँ। ऑफ कोर्स इतना आसान सवाल भी आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। ऑफ कोर्स इसमें से भी एक रहेगा फाइनल एग्जाम में। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि शामिल निसाब नज़्म वह मुलाकात किस ज़बान की नज़्म है? ऑप्शन ए में है उड़िया, बी में है मलयालम, सी में है पंजाबी, डी में है तेलुगु। फटाफट बताना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये जो सवाल पूछा गया है ये रोशनी के बुक से पूछा गया है। देखिए जैसा कि स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बताई कि टेंथ क्लास में दो उर्दू का बुक पढ़ना है, एक है दरख्शा और दूसरा है रोशनी। तो दरख्शा से तो क्वेश्चन पूछा जाता है नो डाउट, इससे ढेर सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब एटी परसेंट क्वेश्चन दरख्शा से ही पूछा जाता है और रोशनी से ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, तो रोशनी के बुक से ही ये क्वेश्चन पूछा गया है कि शामिल निसाब नज़्म व मुलाकात के ज़ुबान की नज़्म है। ऑप्शन ए में उड़िया, बी में मलयालम, सी में पंजाबी और डी में है तेलुगु। बता दें इसका सही जवाब क्या होगा। वह मुलाकात, ये जो नज़्म है ना, ये, ये लिखा गया है मलयालम ज़बान में, मलयालम भाषा में। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर सवाल कि गोपीनाथ किस अफसाना का किरदार है? ऑप्शन ए में है वात्रक के किनारे, बी में है सेकंड हैंड, सी में है खाली संदूक और डी में है अर्जुन। तो गोपीनाथ जो है वो सेकंड हैंड अफसाने का किरदार है। ये भी ऑलरेडी रोशनी का बुक भी आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। अगर टेंथ क्लास के रोशनी का बुक आपने नहीं पढ़ा है तो रोशनी का भी बुक पढ़ लें, ऑल चैप्टर पढ़ाया जा चुका है, शायद टोटल बारह तेरह चैप्टर है, सारा का सारा चैप्टर कंप्लीटेड है। चलिए अट्ठारह नंबर सवाल की कन्नड़ ज़बान किस सूबे में बोली जाती है? देखिए ये भी रोशनी के बुक से पूछा गया है क्वेश्चन, तो ऐसा नहीं कि रोशनी के बुक से नहीं रहता है, ऐसा तो हो नहीं सकता क्योंकि बीस परसेंट क्वेश्चन तो रोशनी के बुक से ही रहेगा। तो रोशनी का बुक भी पढ़ना ज़रूरी है आपके लिए, ज़रूर पढ़ लें ताकि उससे क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछे तो आप लोग छोड़कर नहीं आए, जैसा कि यहाँ पर क्वेश्चन पूछ दिया गया है। कन्नड़ ज़ुबान के किस सूबे में बोली जाती, कन्नड़ ज़ुबान जो है ना किस सूबे में बोली जाती है? तो कन्नड़ कर्नाटक में बोली जाती है। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 कि उर्दू और हिंदी में क्या रिश्ता है? ऑप्शन ए में है माँ बेटी का, बी में है माँ जाई बहनों का, सी में है माँ बेटी का और डी में है, सॉरी, सी में है बाप बेटी का और डी में इनमें से कोई नहीं। तो उर्दू और हिंदी में जो रिश्ता है वो बहनों का रिश्ता है, माँ जाई बहनों का। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं 20 नंबर सवाल कि सोमेश्वर तरादोई का कौन था? ऑप्शन ए में है शौहर, बी में है बाप, सी में है भाई और डी में है दोस्त। तो सोमेश्वर जो तरादोई के घर आया रहता है, तरादोई जो है ना वो संदूक को लाई रहती है अपने घर में, ठीक है, तो सोमेश्वर जो है वो उसका भाई रहता है। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इक्कीस नंबर सवाल कि बेदी को उर्दू अफसाने का खुदा किसने करार दिया? तो इसका आंसर मुझे जहाँ तक लगता है ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, कृष्णचंद्र ने, क्योंकि और किसी के बारे में जिक्र नहीं किया गया है राजेंद्र सिंह बेदी के बारे में जब बताया गया है टेंथ क्लास के दरख्शा के बुक में। तो, तो I hope option number A होगा, ऑप्शन नंबर ए ही होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल 22 नंबर सवाल है कि चकबस्त की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में 1880, बी में अठारह सौ इक्यासी, सी में अठारह सौ बयासी और डी में अठारह सौ तिरासी। तो इसका तो डायरेक्ट आप लोग आंसर बता सकते हैं, चकबस्त की पैदाइश हुई थी अठारह सौ बयासी में। Option number C is the correct answer. अगला सवाल, अगला सवाल आप लोगों के कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहा। सवाल है कि इंडिया गेट किसकी नज़्म है? ऑप्शन ए में है चकबस्त, बी में है जगन्नाथ आज़ाद, सी में है परवेज शाहदी और डी में है निदा फाजली। बता दें इसका सही आंसर क्या होगा। इंडिया गेट ये जो नज़्म है ये है जगन्नाथ आज़ाद का। Option number B is the correct answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। 24 नंबर सवाल कि मसनवी के क्या मानी है? तो मसनवी का मानी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताई हूँ कि मसनवी किसे कहते हैं, इसका मानी क्या होता है। मसनवी का मानी होता है दो दो किया हुआ। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है ना, दो दो किया हुआ, तो यही हो जाएगा absolutely right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। 25 नंबर सवाल कि गालिब का पूरा नाम क्या था? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा असदुल्लाह, एक मिनट, असदुल्लाह नहीं है, ध्यान से इसको पढ़ें। गालिब का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा अरशद अरशदुल्लाह और बी में है मिर्ज़ा असदुल्लाह, ठीक है, सी में है मिर्ज़ा नसरुल्लाह खां और डी में है मिर्ज़ा सजा सजातुल्लाह खान। तो मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम ऑफ कोर्स इसमें तो सोचने वाली कोई बात ही नहीं है, Mirza Asadullah Khan. Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं 26 नंबर सवाल कि परवीन शाकिर की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में कराची, बी में इस्लामाबाद, सी में लाहौर और डी में सियालकोट। तो परवीन शाकिर की पैदाइश हुई थी कराची में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल कि इरफान सिद्दीकी ने किस मजमून में एमए किया? ऑप्शन ए में नफ्सियात, बी में उमरानियात, सी में तारीख और डी में सियासत। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ना, टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के बुक से पूरा खंखोर कर पूछा गया है, जहाँ पर स्टूडेंट का ध्यान ही नहीं जा सकता है। ठीक है, तो आप लोग ज़रा चौकन्ना हो जाए, क्योंकि हो सकता है कि फाइनल एग्ज़ाम में ही इसी तरीके से खखोर कर क्वेश्चन पूछ दे। मतलब कि ये ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है जहाँ पर स्टूडेंट का ध्यान ही नहीं जाएगा, पूरा बुक पढ़ लेंगे, ठीक है, उनका ये इस टॉपिक इस पॉइंट पर ध्यान नहीं जाने वाला है। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि इरफान सिद्दीकी ने उमरानियात में एमए किया था। Option number B is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। 28 नंबर सवाल है कि उर्दू में गीत की शमूलियत किस शायरी के ज़रिए ज़रिए हुई? तो ऑफकोर्स हिंदी शायरी के ज़रिए। जिस तरह उर्दू शायरी में गज़ल फेमस है, उसी तरीके से हिंदी शायरी में गीत फेमस है। ठीक है, गाना वगैरह। अगला सवाल, सलाम मछली शहरी का असल नाम क्या था? ऑप्शन ए में है अब्दुल सलाम, तो बिना सोचे समझे अब्दुल सलाम ही टिक कीजिए, क्योंकि नाम ही में है सलाम। ठीक है, सलाम मछली शहरी, तो अब्दुल सलाम इनका रियल नेम है ही। ठीक है, अगला सवाल तीस नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में मादूला, वाव मादूला किस लफ्ज़ में है? ऑफ कोर्स ये ग्रामर का, देखिए यहाँ से ग्रामर का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, ग्रामर उर्दू ग्रामर। ठीक है, और ग्रामर में आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, बताया गया था कि वाव मादूला उस वाव को कहते हैं जिसको लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, जैसे कि नूर, हूर, खून और ख्वाब। इन चारों में से आपको क्या लगता है? देखिए इसमें नूर वाव को तो पढ़ रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, हूर वाव को तो पढ़ रहे हैं, बी भी नहीं होगा, खून वाव को तो पढ़ रहे हैं, सी भी नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर ख्वाब लिखा गया है, पढ़ा जाएगा ख्वाब, यानी कि वाव को तो लिखा गया है लेकिन पढ़ेंगे नहीं, तो option number D is the correct answer, इसको ख्वाब पढ़ा जाएगा और यही है वाव, वाव मादूला। I hope आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर भी हो गई होंगी। आगे बढ़ते हैं इकतीस नंबर सवाल कि इस नकरा की कितनी किस्में हैं? इसमें नकरा कॉमन नाउन को कहते हैं, यानी कि जातिवाचक संज्ञा, जिससे किस जिससे पूरी जाति का बोध हो, एक आम नाम होता है। ठीक है, तो इस नकरा की कितनी किस्में यहाँ पर पूछी गई हैं, कितने टाइप है? तो इस नकरा के पांच टाइप हैं। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल बत्तीस नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? ऑप्शन ए में ख्वाब, बी में ख़बर, सी में दुआ और डी में चाय। मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ बताना है। उर्दू ग्रामर इसी वजह से मैं आप लोगों को कहती हूँ कि ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि उर्दू ग्रामर ज़्यादा इसमें टॉपिक है भी नहीं, आराम से आप लोग पढ़कर निश्चिंत हो जाएंगे, ग्रामर का एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे। और अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है उर्दू ग्रामर तो ये ग्रामर का क्वेश्चन आप लोगों के लिए टफ लग रहा होगा। ठीक है, तो एक बार मैं कहूँगी लास्ट बार फिर से कि उर्दू ग्रामर को पढ़ना आप लोगों के लिए एकदम कंपलसरी है, मस्ट इम्पॉर्टेंट है, ज़रूर पढ़ लें, नहीं तो इसी तरीके से उर्दू ग्रामर के इतने आसान क्वेश्चन आप लोगों को एकदम टफ लगेगा।
मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग। यहाँ पर ध्यान दीजिए, ख़बर मिली, मुझे ख़बर मिली यानी कि ख़बर क्या है, ये लफ्ज़ मुअन्नस से मुज़क्कर होगा नहीं, ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा। अब इतन चाय, चाय ये भी लफ्ज़ जो है ना आप लोग सुने होंगे, ये भी लफ्ज़ मुअन्नस है, स्त्रीलिंग है, ठीक है। आप लोग सुने होंगे, कुछ लोग कहते हैं कि चाय कम पीनी चाहिए, ठीक है, पीनी चाहिए, पीना चाहिए नहीं, पीनी चाहिए, तो ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा क्योंकि ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है। दुआ, दुआ कबूल हुई, कबूल हुआ नहीं, दुआ कबूल हुई, ठीक है, तो ये भी क्या है, मुअन्नस लफ्ज़ है, मुज़क्कर नहीं है। लेकिन ख्वाब, ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, मैंने ख्वाब में देखा कि मैं प्रधानमंत्री बन गई, वाह, ठीक है, मैंने ख्वाब में देखा कि आप लोगों ने हमारे वीडियोस को इतना शेयर किया, इतना शेयर किया कि Gyapan Academy वर्ल्ड का नंबर वन एजुकेशनल चैनल बन गया, ठीक है। तो ये क्या है, मैंने ख्वाब में देखा, देखी नहीं देखा, तो ये क्या है, ख्वाब एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तैंतीस नंबर सवाल कि कैद का मुतरादिफ क्या होगा। ऑप्शन ए में है क़यूद, बी में है जेल, सी में है रिहाई और डी में है बंद। तो यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ, मुतरादिफ का मतलब होता है पर्यायवाची शब्द, सिनोनिम। तो कैद का पर्यायवाची यानी कि एक जैसा मानी रखने वाला शब्द कौन सा है बताइए। एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़, कैद बोलिए या फिर जेल बोलिए, बात एक ही है। तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में कुनियत की निशानदही कीजिए। ऑप्शन ए में है शाद, बी में है लड्डू, सी में है बुलबुल हिंद और डी में है इब्ने अली। और आप लोगों को उर्दू ग्रामर में ऑलरेडी कुनियत को पहचानने का एकदम धांसू ज़बरदस्त ट्रिक बताई थी ना कि जिस नाम के शुरुआत में आप लोगों को इब्न लिखा हुआ दिखाई दे, बिंत लिखा हुआ दिखाई दे, उम लिखा हुआ दिखाई दे या फिर अबू लिखा हुआ दिखाई दे, इन चारों शब्दों में से कोई भी शब्द लिखा हुआ दिखाई दे किसी भी नाम के आगे, तो उसको बिना सोचे समझे आंख बंद करके कुनियत टिक करना है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा है, बताइए कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। इब्न, बिंत, उम और अबू किस में लिखा हुआ दिख रहा है? तो देखिए ऑप्शन ए में तो दिख ही नहीं रहा है, बी में भी नहीं है, सी में भी नहीं है, लेकिन डी पर अगर आप लोग गौर करेंगे तो देखिए लिखा गया है इब्न अली। तो जिस नाम में इब्न हो, बिंत हो, उम हो या फिर अबू हो, उसे क्या कहते हैं, कुनियत कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी में इब्न दिख रहा है, धीरे से टिक कीजिए और आगे बढ़िए। अगला सवाल, दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? ऑप्शन ए में है प्यास, बी में है पाप, सी में है आराम और डी में है आज़ाद। मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग लफ्ज़ की आपको पहचान करनी है यहाँ पर। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होना चाहिए? प्यास लगा है, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, तुम, तुम पर पाप चढ़ेगा, ठीक है, इस तरीके से। बी भी नहीं होगा। आज हमारा भारत या फिर आज़ाद, आज़ाद भी जो है ना भारत आज़ाद हो गया, ठीक है। तो आज़ाद आप लोग सुने होंगे, आज़ाद भी ये लफ्ज़ मुज़क्कर है, मुअन्नस नहीं है। Option number C is the correct answer, यही है मुअन्नस लफ्ज़ यानी कि स्त्रीलिंग। आपको आप आपको आराम करनी चाहिए, तो आराम ये जो लफ्ज़ है ये एक मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। अगला सवाल छत्तीस नंबर कि हवा के घोड़े पर सवार होना मुहावरे का क्या मतलब है? ऑप्शन ए में है आराम करना, बी में है जल्दी करना, सी में उड़ना और डी में है घोड़े की सवारी करना। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। देखिए मुहावरा जितना भी होता है ना उसका आंसर आप लोग को जो है ना टफ नहीं लगना चाहिए। हवा के घोड़े पर सवार होना, डायरेक्ट आप लोग इसका मतलब निकाल सकते हैं, यानी कि जल्दी करना। कोई इंसान जल्दी जल्दी काम करता है तो हम लोग बोलते हैं ना हवा के घोड़े पर सवार हो गए हो क्या, कितना जल्दी जल्दी कर रहे हो, यानी कि जल्दी करना। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं सैंतीस नंबर सवाल, मेरे पास एक पुरानी टोपी है, इस जुमले में टोपी क्या है? ये कहाँ से आ गया? हाँ, इस जुमले में टोपी क्या है, टोपी बताना है। ऑप्शन ए में है मौसूफ, बी में है ज़मीर, सी में सिफत और डी में है फेल। यहाँ पर ध्यान दीजिए, डी तो होगा नहीं क्योंकि फेल कहते हैं वर्ब को, सिफत भी नहीं होगा क्योंकि सिफत एडजेक्टिव विशेषण को कहते हैं जो विशेषता बताए, तो डी भी नहीं हो, सी भी नहीं होगा। ज़मीर तो सर्वनाम को कहते हैं, प्रोनाउन को, बी भी नहीं होगा। जिसकी विशेषता बताई जाए उसको कहते हैं हम लोग मौसूफ, यानी कि option number A is the correct answer. ध्यान दीजिए, पुरानी टोपी, इसमें टोपी की तो विशेषता पुरानी ये लफ्ज़ बता रही है, पुरानी से पता चल रहा है कि टोपी कैसी है, पुरानी, यानी कि पुरानी से टोपी की क्वालिटी पता चल रही है, तो पुरानी लफ्ज़ हो जाएगा सिफत यानी कि एडजेक्टिव। लेकिन जिसकी विशेषता बताई जाए उसको कहते हैं हम लोग मौसूफ। तो टोपी की विशेषता, टोपी की क्वालिटी बताई जा रही है ना कि टोपी पुरानी है, तो टोपी हो जाएगी मौसूफ, ठीक है। तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल प्रश्न नंबर थर्टी एट कि दर्ज ज़ैल में इसमें ज़र्फ़ की निशानदेही कीजिए। ऑप्शन ए में है मुदर्रिस, बी में दर्सगाह, सी में दर्स, डी में तदरीस। तो इसमें ज़र्फ़ कहते हैं किसी भी जगह या फिर वक्त के नाम को, चाहे वो किसी भी जगह का नाम क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी वक्त का नाम क्यों ना हो, हम क्या कहेंगे, इसमें ज़र्फ़ कहेंगे, जिससे वक्त या फिर जगह का नाम ज़ाहिर हो। तो दर्सगाह, option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं थर्टी नाइन नंबर सवाल, ये रोशनी के बुक से पूछा गया है सवाल कि पन्ना लाल पटेल का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है। ऑप्शन ए में वात्रक के किनारे, बी में खाली संदूक, सी में अंग्रेजिया बाबू, डी में है अर्जुन। तो पन्ना पन्ना लाल पटेल का जो कहानी हम लोगों के बुक में दिया गया, हम लोग के सिलेबस में दिया गया है, उस कहानी का नाम है वात्रक के किनारे। Option number A is the correct answer. अगला सवाल कि मधुकांत के ससुराल, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिटक गया है तो इस वजह से कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। मुझे तो लग रहा है यहाँ पर पूछा गया है कि मधुरा मधुकांत के ससुराल का नाम क्या है, या फिर ससुर हो सकता है। तो ससुर का नाम तो इनफैक्ट अंग्रेजिया बाबू इस चैप्टर से पूछा गया है ये सवाल, उसमें दिया नहीं गया, ससुराल का नाम दिया गया है। तो इस सवाल को आप पेंडिंग में डाल सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप लोग इसको लगा दिए हैं तो अच्छी बात है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। फ़िलहाल मुझे तो ये सवाल में थोड़ी गड़बड़ी लगती है। आगे बढ़ते हैं इकतालीस नंबर सवाल कि अमृता प्रीतम की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए में है वारिस शाह से, बी में है वह मुलाकात, सी में है दिए और डी में है इंसान। ये भी रोशनी के बुक से ही पूछा गया है। तो अमृता प्रीतम जो है ना, इनकी नज़्म कविता हम लोग के बुक में जो शामिल है, हम लोग के सिलेबस में जो दिया गया है, उसका नाम है वारिस शाह से। Option number A is the correct answer. Next question forty two कि शबनम कमाली किस ज़िले में पैदा हुई? बताइए, इतना आसान और हलवा क्वेश्चन पूछ दिया गया है। बताइए, इतना आसान सवाल इस दुनिया का कोई हो सकता है क्या? शबनम कमाली सीतामढ़ी ज़िला में पैदा हुई थी, हुए थे, सॉरी हुई थी। इनका नाम ही ऐसा है कि इनको कोई भी फीमेल समझ लेगा, ठीक है। तो शबनम कमाली ये सीतामढ़ी ज़िला में पैदा हुए थे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री कि महमूद के अहलिया का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है महमूदा, बी में है आयशा, सी में है ज़बीदा और डी में है खालिदा। तो ऑफकोर्स महमूद की वाइफ का नाम था ज़बीदा, जिससे उसकी शादी होने वाली थी और इनफैक्ट हो भी हो भी चुकी थी, लेकिन जब शादी होकर दूल्हा गया अपने ससुराल, यानी कि अपने घर गया, शादी निकाह होने के बाद जब घर में दूल्हा एंटर नहीं करता है लड़की के घर में, तो एक साथ औरतों को देखकर महमूद का हालत ख़राब हो गया, उसका हवास जाता रहा और वहीं पर बेहोश हो गया, यानी कि फ़रार का रास्ता अपनाया महमूद ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर कि अफसाना आशियाना में मरकज़ी किरदार कौन है? ऑप्शन ए में है बरकत अली सिद्दीकी, बी में सिराज, सी में इरफाना और डी में है रुकैया। तो अफसाना आशियाना में जो मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर हैं वो बरकत अली सिद्दीकी हैं, यही मेन रोल निभा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सर सैयद की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है लखनऊ, बी में अजीमाबाद, सी में है दिल्ली और डी में हैदराबाद। तो इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, सर सैयद अहमद खां को कौन नहीं जानता है, इन्हीं की वजह से हम लोग उर्दू पढ़ लिख पाते हैं, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इन्होंने काम किया था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सर सैयद के नाम से जुड़ा हुआ है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का नाम। तो सर सैयद की पैदाइश हुई थी दिल्ली में। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, अब बता दो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। फोर्टी सिक्स नंबर सवाल है कि मजमून उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर के मजमून निगार कौन है? ऑप्शन ए में सर सैयद अहमद खां, बी में प्रोफेसर लुत्फुर रहमान, सी में डॉक्टर अब्दुल मुगनी और डी में है वहाब अशरफी। तो उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर इस मजमून के जो मजमून निगार है यानी कि राइटर, वो है professor Lutfur Rahman. Option number B is the correct answer. अगला सवाल है कि 2009 ईस्वी जैसा सूरज ग्रहण को दोबारा देखने के लिए कितना इंतज़ार करना पड़ेगा? ऑप्शन ए में है एक सौ इक्कीस साल, बी में एक सौ तेईस साल, सी में एक सौ पच्चीस साल और डी में है एक सौ सत्ताईस साल। तो 2009 ईस्वी में जो सूरज ग्रहण लगा था ना, उसके जैसा दोबारा सूरज ग्रहण देखने के लिए हमें इंतज़ार करना होगा एक सौ तेईस सालों का, ठीक है। तो 2009 में आप एक सौ तेईस साल जोड़ लीजिए, कितना होना चाहिए? एक सौ तेईस साल जोड़ेंगे, नौ तीन बारह और दो एक तीन और ये रहा इक्कीस सौ बत्तीस सन में, ठीक है, अभी 2009 चल, 2024 चल रहा है ना, तो 2132 सन में जो है ना ये लगेगा 2009 जैसा सूरज ग्रहण। तो पता नहीं उस वक्त तक हम लोग जिंदा रहेंगे कि नहीं। ऑफ कोर्स जिंदा नहीं रहेंगे, क्योंकि अभी का जो उम्र हो गया है वो 60-70 साल का हो गया है, आदमी 60-70 साल में ही मर जा रहा है, तो पता नहीं दो हज़ार ए, दो हज़ार एक सौ बत्तीस साल तक कौन जिंदा रहेगा, नहीं रह सकते हम लोग, मर जाएंगे, ठीक है, कोई बात नहीं है, हम लोग की जो नेक्स्ट पीढ़ी होगी वो देख पाएगी। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है 1830, बी में है 1833, सी में है 1836 और डी में है अठारह सौ उनतालीस। तो नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी 1836 में। Option number C is the correct answer. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 49 की गालिब के खुतूत के कितने मजमूए हैं, यानी कि गालिब के खुतूत के कितने किताब हैं, मजमूए। ऑप्शन ए में है एक, बी में है दो, सी में है तीन और डी में है चार। ये भी आप लोगों को बताया गया है बहुत बार कि गालिब के खुतूत के दो मजमूए आप लोगों को देखने को मिलेंगे, एक का नाम है ऊद हिंदी और दूसरा का नाम है उर्दू मुअल्ला। याद रखिएगा, कभी-कभी ये नाम भी पूछ देता है। 50 नंबर सवाल की मेहदी अफादी का असल नाम, रियल नेम क्या है? ऑप्शन ए में है मेहदी हसन, बी में है मेहदी इमाम, सी में है मेहदी अली और डी में है बाकिर मेहदी। तो ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, मेहदी अफादी का रियल नेम मेहदी हसन था। इक्यावन नंबर सवाल है कि शामिल निसाब नज़्म मनाजिर कुदरत या फिर मनाजिर फितरत, दोनों बोल सकते हैं आप, तो इसके शायर कौन है? ऑप्शन ए में निदा फाजली, बी में परवेज़ शाहदी, सी में चकबस्त और डी में है शौक लखनवी। तो इस नज़्म, इस मनाजिर कुदरत नाम के नज़्म, इस कविता के जो राइटर है, शायर, वो हैं चकबस्त। याद रखना है, चकबस्त मनाजिर कुदरत के शायर हैं। जगन्नाथ आज़ाद मुहक्किक की हैसियत से क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए में है माहिर इकबालियात, बी में है माहिर लिसानियात, सी में है माहिर नफ्सियात और डी में है माहिर सर सैयद। तो जगन्नाथ आज़ाद जो है ना माहिर लिसानियात कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि निदा फाजली की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है ग्वालियर, बी में है अलीगढ़, सी में है दिल्ली और डी में मुरादाबाद। तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी ग्वालियर में। ऑप्शन नंबर ए हो गया सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 54 की दर्ज ज़ैल मिसरे को मुकम्मल करें। यहाँ पर मिसरा दिया गया है और इसको आपको मुकम्मल करना है, खाली जगह को भरना है। डिनर के साए में फौजी परेड होती है। देखिए कौन से ऑप्शन में परेड दिख रहा है, एड, ग्रेड, ग्रेड, ग्रेट, इसमें ऑप्शन नंबर सी में परेड दिख रहा है। C is the correct answer. 55 number सवाल कि सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैदाइश कब हुई? तो सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैदाइश हुई थी 1905 में, जो कि खड़ा नज़्म के आप यूँ कह सकते हैं राइटर हैं। और इसमें जो मिसरा मुकम्मल करने के लिए दिया गया है ना, ये मिसरा लिया गया है खड़ा डिनर नाम के चैप्टर से ही, जिसमें खड़ा डिनर बफेट सिस्टम का मजाक उड़ाया गया है। आजकल के शादी ब्याह में यही तो चल रहा है, खड़ा डिनर, जाओ खुद से लेकर खड़ा हो होकर खाओ, ठीक है।
घोड़ा की तरह, गधे की तरह, मतलब मजाक उड़ाए हैं शायर खड़ा डिनर इस नज़्म में। छप्पन नंबर सवाल है कि लफ्ज़ मरसिया किस ज़बान से माखूज़ है? ऑप्शन ए में फ़ारसी, बी में अरबी, सी में अंग्रेज़ी और डी में हिंदी। तो ये जो मरसिया है ये अरबी लफ्ज़ रेसा से बना है, यानी कि लफ्ज़ मरसिया अरबी लफ्ज़ से माखूज़ है। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? ये बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। आप लोग इसको अभी के अभी तुरंत अपने माइंड में स्क्रीनशॉट मार लो, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को कहा जाता है गैर मुरद्दफ़। Option number C is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 58 की मसनवी बहरुल मोहब्बत के मसनवी निगार कौन है? ये भी क्वेश्चन खखोर कर पूछा है, बताएं। बहरुल मोहब्बत के जो मसनवी निगार हैं, यानी कि इस मसनवी की जो राइटर हैं वो हैं, ज़रा आप लोग बताएं तो आप लोग सोच लें इसका क्या होना चाहिए। जी हाँ, इसके जो राइटर हैं वो है मसफ़ी, ग़ुलाम हमदानी मसफ़ी मसनवी बहरुल मोहब्बत के मसनवी निगार हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 59 कि मसफ़ी की वफ़ात कब हुई, यानी कि इनकी मौत कब हुई थी? तो इनकी मौत हुई थी 1824 ईस्वी में। Option number A is the correct answer. साठ नंबर सवाल कि अंधेरे घर का दिया से क्या मुराद है? अंधेरे घर का दिया, इससे मुराद औलाद है, क्योंकि अंधेरे घर का दिया औलाद ही तो होता है, ठीक है। Option number B is the correct answer. साठ नंबर सवाल हम लोग कर चुके हैं, इकसठ नंबर पर आ चुके हैं। वीडियो को अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया है तो तुरंत लाइक ठोको और शेयर मारो फटाफट। दर्ज ज़ैल में लफ्ज़ मुहमल की निशानदही, यहाँ पर इकसठ नंबर सवाल में पूछा जा रहा है कि इन चारों ऑप्शन में से, यानी कि निम्नलिखित में से आप लोगों को बताना है कि लफ्ज़ मुहमल कौन सा है। लफ्ज़ मुहमल कहते हैं जिसका, जिस लफ्ज़ का कोई मानी ना हो। काम का तो मानी है लेकिन वाम का कोई मानी नहीं होता है। काम वाम हम लोग साथ में बोलते हैं ना, तो काम का तो मानी होता है लेकिन वाम का नहीं होता, तो वाम ही क्या कहलाएगा, लफ्ज़ मुहमल कहलाएगा। तो option number B is the correct answer. रोटी वोटी बोलते हैं तो रोटी का तो मानी है लेकिन वोटी का कोई मानी नहीं है। कलम वलम, कलम का तो मानी है लेकिन वलम का कोई नहीं मानी है, तो वोटी वलम वाम ये सब क्या कहलाएगा, लफ्ज़ मुहमल कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं बासठ नंबर सवाल कि तुम सब पढ़ते हो, इस जुमले में तुम सब कौन सा सेगा है? यहाँ पर सेगा से क्वेश्चन पूछा गया है और देखो आप लोग अगर ये नहीं पढ़े हो तो सर्च भी कर सकते हो। सेगा, सेगा बाई Muskaan mam. और ध्यान रहे muskaanmam में डबल ए ज़रूर दे लास्ट में, M U S K double A N by muskaanmam। आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा जिसमें सेगा को मैं कंप्लीट पढ़ाई हूँ कि सेगा किसे कहते हैं और कैसे पहचाना जाता है। तुम सब पढ़ते हो, डायरेक्ट दिख रहा है कि यहाँ पर हाजिर की बात हो रही है क्योंकि तुम सेकंड पर्सन कहलाएगा और तुम में तुम सब कहा गया है, यानी कि ये जमा है, जमा और हाजिर, जमा हाजिर, option number B is the correct answer. अगला सवाल कि दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर की निशानदही कीजिए। इसमें मुकब्बर कहते हैं जिस नाम से बड़ापन जाहिर हो, बागीचा इससे तो छोटापन जाहिर हो रहा है, किताबचा इससे भी छोटापन जाहिर हो रहा है, दरीचा इससे भी छोटापन जाहिर हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि बाग से बागीचा छोटा है, किताब से कि-, किताबचा भी क्या छोटा है, ठीक है, दरीचा भी छोटापन जाहिर हो रहा है। लेकिन अगर बात की जाए डब्बा तो डब्बा से बड़ापन जाहिर हो रहा है, तो option number D is the correct answer. फटाफट आगे बढ़ते हैं। चौंसठ नंबर सवाल कि यह कपड़ा पुराना है, इस जुमले में पुराना क्या है? ऑप्शन ए में है मौसूफ, बी में है सिफत, सी में है फ़ाइल और डी में है फेल। तो यह कपड़ा पुराना है, आप लोगों के हिसाब से क्या होना चाहिए? यह कपड़ा पुराना है, इसमें पुराना ऑफ कोर्स सिफत कहलाएगा क्योंकि जिस लफ्ज़ के ज़रिए किसी की विशेषता बताई जाए उसे हम लोग कहते हैं सिफत। तो कपड़ा पुराना है, पुराना के कारण हमें विशेषता पता चल रही है कपड़े की, तो ये पुराना लफ्ज़ क्या कहलाएगा? सिफत कहलाएगा, जो हमें विशेषता बता रहा है। लेकिन जिसकी विशेषता बताई जाए उसको कहते हैं मौसूफ़। याद रखिएगा मौसूफ़, सिफत और मौसूफ़, ये दोनों पॉइंट आप लोगों को पता होनी चाहिए कि आखिर कहते किसे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पैंसठ नंबर सवाल, खुर्द की ज़िद क्या होगी? खुर्द व कला सुने होंगे, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। छियासठ नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल में लाहका को तलाश कीजिए। ऑप्शन ए में गुस्ल खाना, बी में है लाहासिल, सी में है अनपढ़ और डी में है गैर हाजिर। ला से लाहका, लास्ट से लास्ट, सा से साबका, सा से सा से साबका और सा से शुरू। ट्रिक मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ ऑलरेडी ग्रामर में, जो लास्ट में जुड़े उसे लाहका कहते हैं, जो शुरू में जुड़े उसे साबका कहते हैं। देखिए यहाँ पर गौर कीजिए ध्यान से, हाजिर के शुरू में जुड़ा हुआ है गैर, तो ये तो साबका कहलाएगा, ये लाहका है नहीं। पढ़ के आगे जुड़ा हुआ है अन, तो ये भी साबका कहलाएगा, सी भी नहीं होगा। हासिल के आगे यानी कि शुरू में जुड़ा हुआ है ला, तो ये भी साबका कहलाएगा, ये भी लाहका नहीं है। लेकिन अगर ऑप्शन नंबर ए को देखेंगे आप तो गुस्ल के लास्ट में जुड़ा हुआ है खाना, तो जी हाँ यही है लाहका, ला से लास्ट, ला से लाहका, लास्ट में जुड़ा हुआ है गुस्ल खाना। Option number D is the, sorry option number A is the correct answer. आगे बढ़ा जाए, चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन कि दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा की निशानदेही कीजिए। ऑप्शन ए में है फल, बी में है नदी, सी में है जैद और डी में है शहर। तो इस मारफा कहते हैं प्रॉपर नाउन यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी ख़ास स्पेशल नाम को कहा जाता है। फल में तो फल की पूरी जाति आ जाएगी, कोई एक स्पेशल फल का नाम नहीं बताया गया है तो ऑप्शन नंबर तो ए नहीं होगा। नदी में नदी की पूरी जाति आ जाएगी, कोई स्पेशल नदी का नाम नहीं बताया गया है तो नदी क्या है, एक इसमें नकरा है, ये भी इसमें मारफा नहीं है। शहर में शहर की पूरी जाति आ जाएगी, कोई भी शहर हो सकता है तो ये भी इसमें नकरा है, इसमें मारफा नहीं है। लेकिन लड़के में एक स्पेशल लड़के का नाम ले लिया गया है जैद, तो जैद क्या कहलाएगा, यही कहलाएगा इसमें मारफा। ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये रहा कि राशिद रोटी खाता है, इस जुमले में रोटी क्या है? ऑप्शन ए में इसमें मफूल, बी में इसमें फ़ाइल, सी में इसमें तादाद और डी में इसमें मुकब्बर। तो राशिद रोटी खाता है, सबसे पहले तो जो काम करता है उसको कहते हैं फ़ाइल, काम करने को कहते हैं फेल, और जिस पर काम का असर पड़े उसे मफूल कहते हैं। तो राशिद तो हो जाएगा फ़ाइल, खाना हो जाएगा फेल, और किस पर असर पड़ रहा है, खाने का किस पर असर पड़ रहा है, तो रोटी पर असर पड़ रहा है, तो रोटी क्या हो जाएगा, रोटी हो जाएगा मफूल। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस सवाल का सही जवाब। आंख बंद करके टिक कीजिए ऑप्शन ए और आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की बिहार बिहार में पढ़ रही हूँ, बहार की ज़िद क्या होगी? ऑप्शन ए में है ख़जाना, बी में है ख़जाइन, सी में है ख़जानों और डी में है ख़ज़ा। तो बहार की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड, विपरीतार्थक शब्द होता है ख़ज़ा। बहार और ख़ज़ा एक दूसरे के अपोजिट वर्ड है। सत्तर नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल में इसमें तादाद की निशानदेही कीजिए, जिस नाम से संख्या का बोध हो उसे कहते हैं हम लोग इसमें तादाद। किताब से संख्या का तो वो बोध नहीं हो रहा है, ऑप्शन ए नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, पचास इससे नंबर जाहिर हो रहे हैं, तो जी हाँ option number D is the correct answer, यही कहलाएगा इसमें तादाद। इकहत्तर नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल में साबका की निशानदेही कीजिए। अब यहाँ पर आपको बताना है कि साबका वाला लफ्ज़ कौन है। ऑप्शन ए में ईदगाह, बी में है बाखबर, सी में है दरसगाह और डी में है कब्रिस्तान। ईद और लास्ट में गाह जुड़ा हुआ है तो ये तो लाहका वाला लफ्ज़ है, ऑप्शन ए तो होगा नहीं। दर्स लास्ट में गाह जुड़ा हुआ है, ये भी लाहका है, सी भी नहीं होगा। कब्रिस्तान, कब्र और लास्ट में स्थान जुड़ा हुआ है तो ये भी क्या है, ये भी लाहका वाला लफ्ज़ है, लेकिन खबर के शुरू में जुड़ा हुआ है बा, तो जी हाँ ये होगा साबका वाला लफ्ज़। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया इस सवाल का सही जवाब, क्योंकि इसी में जुड़ा है साबका। आगे बढ़ते हैं, बहत्तर नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में इस्म नकरा की निशानदही कीजिए। ऑप्शन ए में है राशिद, बी में पटना, सी में है गंगा और डी में है पहाड़। तो इस्म नकरा यानी कि कॉमन नाउन की पहचान करनी है। राशिद तो होगा नहीं क्योंकि लड़के में एक स्पेशल नाम ले लिया गया है।
पटना शहर में भी एक स्पेशल नाम ले लिया गया है, ये भी इसमें मारफा कहलाएगा, इसमें नकरा नहीं कहलाएगा। सी नदी में भी गंगा नदी का नाम ले लिया गया है, ये भी इसमें मारफा है, नकरा नहीं है। लेकिन पहाड़ में कोई एक स्पेशल पहाड़ का नाम नहीं लिया गया है, तो जी हाँ option number D is the correct answer, यही है इसमें नकरा, यानी कि कॉमन नाम जिससे पूरी जाति, पहाड़ की पूरी जाति का बोध हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री कि मुबारक अजीम आबादी की पैदाइश कहाँ हुई? तो मुबारक अजीम आबादी की पैदाइश हुई थी दरभंगा में। Option number D is the correct answer. देखिए अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को स्लो भी कर सकते हैं, और अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप वीडियो को फास्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा फास्ट कर देंगे तो कुछ समझ में ही नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर की शबनम कमाली की पैदाइश कब हुई? तो ऑफकोर्स इसमें तो सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस को जो है ना शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमर जहाँ के वालिद का नाम क्या था? यानी कि उनके पिताजी का नाम सैयद अताउल हक था। Option number D is the correct answer. Nigar Azeem के सफ़रनामे का नाम क्या है? तो निगार अजीम के सफ़रनामे का नाम है Gard Awaragi. Option number A is the correct answer. सतहत्तर नंबर सवाल कि क्योटो ग्लोबल वार्मिंग कॉन्फ्रेंस कब हुआ? ऑप्शन ए में है 2002, बी में है 2005, सी में है 2007 और डी में है 2009। तो ऑफकोर्स ये कॉन्फ्रेंस हुआ था 2007 में। अगला सवाल है कि निज़ाम शमसी में ज़मीन की क्या हैसियत है? ज़मीन क्या है? तो ज़मीन की हैसियत है एक सैयारा यानी कि प्लानेट का, ग्रह का। ज़मीन हम लोग का पृथ्वी क्या है? एक पृथ्वी हम लोग का एक प्लानेट मतलब कि ग्रह है। सेवेंटी नाइन नंबर सवाल की दर्ज ज़ैल में डॉक्टर अब्दुल मुगनी की किताब कौन है? ऑप्शन ए में है यादगार गालिब, बी में है आब हयात, सी में अल फारूक और डी में है तश्कील जदीद। तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी की किताब का नाम है Tashkil Jadid. Option number D is the correct answer. अगला सवाल कि अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? अब्दुल मुगनी है, इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। इससे आसान क्वेश्चन इस दुनिया में हो सकता है क्या? अब्दुल मुगनी, अदब की पहचान। अगला सवाल, वालिदा के इंतकाल के बाद, वालिदा के इंतकाल के बाद भीमराव की परवरिश किसने की? तो उनके पिताजी की बहन क्या कहलाएंगी? फूफी कहलाएंगी ना। तो option number D is the correct answer. Lutfur Rahman की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ इकतालीस में। शहबाज किस अखबार के मुदीर? तिरासी नंबर सवाल है कि शहबाज किस अखबार के मुदीर हुए यानी कि एडिटर बने थे? तो दारुल सल्तनत, याद रखिएगा, दारुल सल्तनत नाम के अखबार के एडिटर मुदीर बने थे। शहबाज की वफ़ात कब हुई? तो शहबाज की वफ़ात हुई थी तीस नवंबर उन्नीस सौ आठ।
बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि नवंबर की जगह दिसंबर टिक करके चले आते हैं, जैसे कि ये जिस बच्चे का क्वेश्चन पेपर है वो बी टिक करके चला आया है, ठीक है, यहाँ पर डॉट लगा हुआ है मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर 30 नवंबर उन्नीस सौ आठ is the correct answer. अगला सवाल पचासी नंबर सवाल है कि मेहदी अफादी के वालिद क्या थे, यानी कि उनके पिताजी क्या थे? क्या वो एक वकील थे, डॉक्टर थे, ताजिर थे या कोर्ट इंस्पेक्टर पुलिस थे? तो ऑफकोर्स वो एक कोर्ट इंस्पेक्टर पुलिस थे। अगला सवाल छियासी नंबर सवाल, परवेज़ शाहिदी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है, यानी कि हम लोग के किताब में दिया गया है? तो इनकी नज़्म है हम नौजवां हैं, is the correct answer. सत्तासी नंबर सवाल कि मिर्ज़ा शौक़ का असल नाम यानी कि रियल नेम क्या है? तो तसद्दुक़ हुसैन खां। इसमें तो सोचने वाली कोई बात ही नहीं है, फटाफट टिक करके आगे बढ़ना है। बकावली ज़ैनुल मुल्क के सामने अपने आप को किस नाम से पेश करती है? ऑप्शन ए में है इब्ने अली, बी में है इब्ने इंशा, सी में इब्ने फ़िरोज़ और डी में है इब्ने कंवल। आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? बकावली जो है ना ज़ैनुल मुल्क के सामने अपने आप को फ़र्रुख इब्ने फ़िरोज़ बताती है, यानी कि option number C is the correct answer. अगला सवाल कि हसन नईम ने किस शायरी का गहरा मुताला किया था? ऑप्शन ए में जदीद शायरी, बी में रुमानी शायरी, सी में कदीम शायरी और डी में क्लासिकी शायरी। तो आपको पता होनी चाहिए हसन नईम जो है वो क्लासिकी शायरी का गहरा मुताला किए थे। Option number D is the correct answer. अगला सवाल नब्बे नंबर सवाल है कि परवीन शाकिर, परवीन शाकिर किस हैसियत से मशहूर हैं? क्या वो अफसाना निगार है, गज़ल गो है या फिर मरसिया गो है या फिर वो नाविल निगार हैं? तो परवीन शाकिर आपको पता होना चाहिए कि वो एक गज़ल गो के हैसियत से मशहूर है और औरतों के जज्बात व एहसासात को अपने गज़लों में बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में इन्होंने उतारा है। अगला सवाल, इरफान सिद्दीकी की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ तैंतीस, बी में उन्नीस सौ छत्तीस, सी में उन्नीस सौ उनतालीस और डी में उन्नीस सौ बयालीस। तो इरफान सिद्दीकी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में। Option number C is the correct answer. दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को क्या कहते हैं? बानवे नंबर सवाल है। ऑप्शन ए में है फ़तह, बी में है तशदीद, सी में है मद और डी में है तनवीन। तो तनवीन कहा जाता है। Option number D is the correct answer. अगला सवाल कि दर्ज ज़ैल मिसरा को मुकम्मल कीजिए। यहाँ पर एक मिसरा दिया गया, इसको मुकम्मल करना है। तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चिराग, तो कौन से ऑप्शन में दिख रहा है जलाते हैं? यहाँ पर तो बुझाते हैं, सजाते हैं, बचाते हैं, जलाते ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, तो option number C is the correct answer. अगला सवाल, अहमद फराज का ताल्लुक किस मुल्क से है? ऑप्शन ए में है पाकिस्तान, बी में हिंदुस्तान और सी में है अफ़गानिस्तान और डी में है तुर्किस्तान। तो ऑफकोर्स अहमद फराज का ताल्लुक जो था वो पाकिस्तान से था। पाकिस्तान में बहुत इनकी इनको मशहूरियत, बहुत ज़्यादा ये मकबूलियत इनको मिली थी। तो option number A is the correct answer. 95 number सवाल है कि गालिब की पैदाइश कब हुई? ये भी एकदम हलवा सवाल, सत्रह सौ संतानवे में हुई थी। ये किसको नहीं याद है? बच्चे बच्चे को याद है। मिर्ज़ा गालिब के बारे में कौन नहीं जानता है? सब कोई गालिब के नाम से ऑलरेडी खब गालिब के नाम को जानता है। 96 नंबर सवाल है कि नज़म बहुत आसान थी पहले के शायर कौन है? ऑप्शन ए में चकबस्त, बी में गालिब, सी में निदा फाजली और डी में है परवेज शाहदी। नज़म बहुत आसान थी पहले, इसके शायर जो हैं वो हैं Nida Fazli. Option number C is the correct answer. अफसाना अर्जुन का तर्जुमा किसने किया? लो, ये तो रोशनी की बुक से क्वेश्चन पूछ दिया गया है। अफसाना यानी कि कहानी अर्जुन जो है ना, इसको ट्रांसलेट किया था शाफ़ी किदवाई ने, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया इस सवाल का सही उत्तर। अंठानवे नंबर प्रश्न और मात्र दो सवाल बचा हुआ है। बारिश की एक सुबह किसकी तख्लीक है? ऑप्शन ए में अमृता प्रीतम, बी में है अरुण कोल्हटकर, सी में है के सच्चिदानंद और डी में है सीताकांत महापात्रा। तो बारिश की एक सुबह इसके तख्लीक यानी कि इसकी तख्लीक किसने लिखा है? इसके जो तख्लीक की गई है वो किन के द्वारा की गई है? सीताकांत महापात्रा के द्वारा की गई है, यानी कि सीताकांत महापात्रा की तख्लीक है, इन्हीं का लिखा हुआ है बारिश की एक सुबह। नेक्स्ट क्वेश्चन 99 नंबर सवाल कि आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ दर्ज ज़ैल में से कौन है? यानी कि आकाश का एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़ कौन है? आकाश बोलिए फिर आसमान बोलिए, बात एक ही है। Option number D is the correct answer. और इनफैक्ट ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं ग्रामर का जो ऑब्जेक्टिव का एपिसोड चल रहा है उसमें करा चुकी हूँ। और हाँ, एक और बात मैं आप लोगों को बता दूँ, बहुत ही इम्पॉर्टेंट समझते हुए कि उर्दू ग्रामर, उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव कल 11 बजे सुबह में होने वाला है, कल और परसों, यानी कि 20 और 21 तारीख, दो दिन लाइव होगा एपिसोड 9 और 10 जो बचा हुआ था, यानी कि उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का एपिसोड 8 तक हम लोग किए थे, एपिसोड 8 तक हम लोग उर्दू ग्रामर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके थे। अब जो बचा हुआ है दो एपिसोड, एपिसोड 9 और 10, तो वो हम लोग कल और परसों करके ख़त्म करेंगे, यानी कि उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के एपिसोड का खात्मा होने जा रहा है, और वो भी नहीं तो लाइव क्लास के ज़रिए। तो कल 20 तारीख है, परसों 21 तारीख है, दोनों दिन आपको सुबह में 11 बजे उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव करने के लिए ज़रूर जुड़ना है, यानी कि उर्दू ग्रामर के एपिसोड 9 और 10 में ज़रूर जुड़ना है, स्पेशली फॉर Class 10th और ट्वेल्थ, दोनों क्लास के लिए है। तो दोनों क्लास के विद्यार्थी कल जुड़ेंगे और एकदम कल का जो लाइव होगा एकदम धांसू और ज़बरदस्त होगा, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन तो हो गया। लास्ट क्वेश्चन है सौ नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल मिसरा को मुकम्मल करें। ऑप्शन सबसे पहले मिसरा तो समझ लें, कल वो जा में हुस्न की डैश डैश यानी कि खाली जगह है रह जाएंगी। ऑप्शन ए में है गहराइयाँ, बी में पुरवाइयाँ, सी में परछाइयाँ और डी में रुसवाइयाँ। तो ऑफकोर्स आप लोग ये पूरा मिसरा पढ़े होंगे, कल वो जा में हुस्न की गहराइयाँ रह जाएंगी, तो वह सूरज है कि तेरी परछाइयाँ रह जाएंगी। तो कल वो जा में हुस्न की गहराइयाँ ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, इसको धीरे से टिक कर दीजिए। सौ का option number A is the correct answer. तो फाइनली यहाँ पर हम लोग टोटल हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं, यानी कि आज का जो सेंटअप एग्जाम हुआ है उर्दू का, तो हंड्रेड के हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बता दी। अब आप लोगों का कितना सही हुआ है कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दें। और बाकी कल के लाइव के लिए, कल बीस और परसों इक्कीस दोनों दिन याद रखिए ग्यारह बजे आपको उर्दू ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के एपिसोड में लाइव जुड़ना है, ठीक है। और उर्दू ग्रामर का आंसर आपको बताना होगा लाइव, ठीक है। सो आर यू रेडी कल के लाइव क्लास के लिए, ये भी कमेंट बॉक्स में बता दें। और बाकी आज के इस वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और शेयर करेंगे तो फ़ायदा ये होगा कि दूसरे लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा पाएंगे। और चैनल पर नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की ज़बरदस्त तैयारी होती है। आंख बंद करके आप Gyapan Academy के साथ जुड़ें, क्योंकि हम दिलासा नहीं रिजल्ट देते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस क्लास को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।